36 गड़ की राजनीती में किनाट की घटना करम के तहट प्रदेश के पंचायत और ग्रामीन विकास लोक स्वास्त तथा परिवार कल्यान चिकित्सा शिक्षा मंतरी टी एस सिंग देव ने बीती शाम पंचायत और ग्रामीन विकास से अपना इस्तीफा मुख्य मंतरी को भेज उन्होंने मुख्य मंतरी को भेजे अपने चार पन्नों के स्थीफे के पत्र में प्रदान मंतरी आवास का निर्माण नहीं होना, अधिकारियों की मनमानी, उनके द्वारत तैयार पेसा प्रारूप में बदलाव और मन्रेगा की हर्ताल की वज़े से बरखास्त हुए सहायक परियोजना अधिकारियों की बहाली को बताया है, श्री सिंग देव ने पंचायत और ग्रामीन विकास विभाग के अलावा अपने प्रभारवाले बाकी विभागों में कैबिनेट मंतरी के रूप में बने रहने की बात कही है, गोर तलब है कि कॉंग्रेस के वरिष्ट ने की बात थी, लेकिन धाई साल होने के बावजूद उन्हें मुख्यमंतरी का पद नहीं सौपा गया, इसके चलते भी श्री सिंग देव नाराज चल रही थी, इस संबंध में उन्होंने कई बार दिल्ली में कॉंग्रेस नेतरतों से बात चीत कर अपनी बात भी रखी थी, इ इस बीच भारती जनता पार्टी के वरिष्ट नेता और विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने श्री सिंग देव की उपेक्षा और विभाग छोड़ने पर सवाल खड़े किये हैं इस से मंत्री जी आहत हो करके जो त्याग पत्र दिये हैं लगातारों प्रयास किये कि गरीबों को प्रधान मंत्री आवास मिले लेकिन जिस प्रकार से उसको रोका गया आज आठ लोग आठ लाख नोग वंचित होगे प्रधान मंत्री आवास से लगातार इस विधान सभा म इस बात को उठाते रहे कि 13 लाख लोगों को आवास नहीं विला है और ये बात सावित हो रही है उनके त्याक पत्र में दिया गया है। इधर राज्जी में विधानसभा का मौनसुन सत्र 20 जुलाई से शुरू हो रहा है। शिसिंग देव के इस कदम से विधानसभा का सत्र हंगामेदार बने रहने की संभावना है।